पूरजपुर की जहां हो रही हाथियों की मौत के मामले को केंटर सरकार ने गंभिरता से ले लिया है सरकार ने तीन सदसी टीम को हाथियों की मौत की ज्वास के लिए भेजा है आपको बता दी कि प्रताबपूर के गणिशपूर में नौ और दस सून को दो हाथियों की मौत हो गई थी जाच टीम ने यहां के ग्रामरों से बात भी की है और मामली की बारिक्ची से जाच भी की जारी है जाच टीम ने बताए कि हमारे पोस्टम रिपोर्ट देख ली गई है और अभी कोई फाइनल रिपोर्ट तैयार की गई है और सैंपल आई वी आर में भेशा गया है वहीं से कन्पम रिपोर्ट आए गए जो अब में निकला है तो अभी पार्ट में लेकिन खारा सांपल्स का जो इंटर्नल ओर्डन से उसका सांपल्स के आई गराई जो एक बहुत वरिष्ट ओर्डनाइजिशन है अधिशन है परदेश परता पुराय परता पुराय दोने शाहिट कर देखें जहां पर घर नहीं पर फिर श्रम में पूस्ताश किये हैं कि हम दो से लगी क्या क्या कार रही हुआ कितना तworking पहुंचे है क्या क्या किये हैं पूरे जानकारी मिलें के बाताथ लीवान गरे में अ टाजके पर साथ Sh Nasmen bullish के लिए अससादने ता बेया कि सांथ वहाण का आता दे बाता ऐख है मेरी आवाज आप तक पहुंच पा रही है दिल्शाथ से संपर्ख तूड़ गया है तो बारा से जुनी की कोशिश कर रही है आपको बता रही है कि मामला पूरा शुरशपुर का है जहां खाथियों की मौत का विश्वे चर्चा का विश्वे बना हुआ है और लगतार इसको लेकर जाश की बाद भी कही जा रही है और तीन टी में गठित ही गई है जिन्होंने फाइनल रिपोर्ट बना कर भी आगे भीजी है और अभी कंपर्म होना बाकी है और एक बार फिर से हमारे साथ पर संबद आता है दिल्शाथ जूड़ के हैं दिल्शाथ अभी तक कि रिपोर्ट में क्या कुछ निकल कर सामने आए है फिर यवाज आप तक पहुश पाई दिल्शाथ तो एक बार फिर से दिल्शाथ से संपर्ख शूड़ गया है आपको बता दे कि मामला पूरा सूरशपूर का है जहां रिपोर्ट आई ब्यार को भेजी गई है अभी हुई है से पहले आपको बता दे कि एक मामला सामने आया था जिसके बास से जो हातियों की मौत का मामला है वो लगतार तूल पकड़ता जा रहा है तो इसको लेकर कई सारी टीम भी बनाई गई है जो लगतार इसको लेकर जाश भी कर रही है और सूरशपूर में आई जाश का भी इंतजार है तो जहां जहां हातियों की मौत हुई है किस कारण बश्च मौत हुई या किसी की शरारत है इन सब की जाश भी जा रही है और अब हमारे साथ में DFO जियार भगर छूर गया है बहुत स्वागते बहुत थे आपका स्वाराज एक्स्प्रिस मेरी आव बतार हम देख रहे हैं कि जो हाथियों की मौत का मामला है वो तूल पकड़ता जा रहा है क्या कुछ कहेंगे इसको लेकर तूल वाले पात रही है जो जो हाथ ही जो है उसमें जाश हो रहा है चेंट्रल से भी जाश कीम आया हुए तो नहोंने पिर मौका जाश करकिए है तो यहां खेंट बेजा गया है जो है बरीदी बेजे है और हम देख रहे है जो है तो इसको रिपोर्ट नहीं आ जागा तक रहे है इसकर्ष्ट में इसकर्ष्ट में नहीं इंदम दखी कि अवास्त में हाथ की मिल्चु किस पता से रहा है पर भगजजी आठ और नौ जून का यह बामला है जिसके बाद में अब आज 24 तारिक हो गए है लगभग 13 से 14 दिन हो चुके है और कितना वक्त लगेगा अब वक्त हमारे हाथ में पर है में नहीं कि एक सब्सक्ता बता जिया उनके लेंग को पर टिपेंड करता है कि पर इनमें लोग जांस रिपोड़ दे है हम तो यहां पर मौके में कारवाई करही है जिसका जिर्भी वाने के इविटेंस मिल रहा है जो पूस्ताइचर लें लोगों की जांकारी ने रहे हम दुर्मानिक लगें लिए यहां पर जल्वानाना के चलिए उमीद करते हैं कि जल्से जल्स रिपोर्ट आएगी और किस कारण की मौक की है इसका खुलासा होगा और अगर किसी की कोई शरारत है तो उसको लेकर भी सक्तकारवाई होगी हमारे साथ जोड़ने के लिए बहुत सुक्याब करते हैं